हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? चलिए आज बनाते हैं दाल का दूल्हा। तो ये देखिए, दाल का दूल्हा हमने बना के रखा है। बहुत ही मज़ेदार और देखने में बहुत ही अच्छा है और टेस्ट तो बहुत ही अच्छा है। तो आप इसको क्या बोलते हैं? दाल के साथ हमने बनाया है इसको हांडी में। तो इसको कुछ लोग Dal Dhokla बोलते हैं, कुछ लोग दाल फरा बोलते हैं। आप क्या बोलते हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए टेस्ट करते हैं। वाह, गजब का टेस्टी बना है। चलिए इसकी recipe शुरू करते हैं। ये हमने लिया है पीतल का हांडी, गैस पे रखते हैं, गैस ऑन करते हैं। इसमें डालेंगे सबसे पहले पानी और लौकी, टमाटर, प्याज, लहसुन सब हमने बहुत ही अच्छे से धुल के छोटे-छोटे कट कर लिए हैं। इधर हमने हल्दी और नमक डाल दिया है। पानी हमारा उबलने लगे और तभी इसको दाल को डालेंगे। थोड़ा सा एक चम्मच हमने सरसों का तेल डाला है और इसको ढक के उबलने देते हैं। तो ये देखिए, आधे घंटे पहले हमने दाल भिगो दिया था। इसमें लिए हैं अरहर का दाल एक कटोरी और वन फोर्थ के करीब मूंग का खड़ा दाल। तो इस तरीके से दाल इसका बनाइए ना, बहुत ही अच्छा है, बहुत ही टेस्टी लगता है। अब ये उबलने लगा है तो अब इसको हम डाल देते हैं और चला देंगे। इसको ढक के पकाएँगे धीमी आंच पे करीब 10 से 15 मिनट के लिए। अब लगाएँगे आटा। तो इसका दाल का दूल्हा जो बनता है ना, तो आटे से ही बनता है। तो आटे में एक कटोरी हमने लिया है आटा। इसमें हमने चार लोगों के लिए बनाया है तो एक कटोरी इनफ है। हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, नमक सब कुछ डाल के सख्त आटा गूँथ लीजिए। इसको सख्त ही आटा गूँथिएगा, गीला बिल्कुल ना हो, नहीं तो बेलने में दिक्कत होगी और उसका दाल का जो फरा हमने बनाया है ना, वो बनाने में दिक्कत हो जाएगी। तो इधर हमारी बहू ने भी देखिए मेरा हेल्प किया है। चलिए अब ये दाल देखिए हल्का हल्का गल गया है। तो अब हम क्या करेंगे, जो लौकी हमने काट के रखा है ना, उसको डाल देंगे। थोड़ा सा दाल पक जाए तभी डालिएगा। कुकर में तो सब साथ में पक जाता है, लेकिन इसमें थोड़ी देर में पकाइए। तो धीमे करके हमने पका लिया है इसको। इधर हम लोई बनाएँगे। चार लोई हमने उसमें बनाया है, तो बड़ी-बड़ी लोई बना लीजिएगा, जितना मतलब आपके चकले में जितना बन सके, बड़ा या छोटा। तो जैसे पैथन लगा के जैसे रोटी बेलते हैं ना, उसी तरीके से बेल लीजिए। पतला ही बेलिएगा, मोटा बिल्कुल ना हो।
तो देखिए, हमने इस तरीके से बेल के खूब अच्छे से पूरा चकला भर हमने फैला लिया है। अब इसको कट करेंगे। ये देखिए ऐसा ही होना चाहिए। तो दूसरी थाली में हमने कर लिया है इसको, क्योंकि थोड़ा सा बड़ा था। ये कुकी कटर हमने लिया है, उससे कट किए हैं। आपके पास ना हो तो जैसे ग्लास से कट कर सकते हैं, छोटी कटोरी से कट कर सकते हैं। तो अब हम एक उठाएँगे और इस तरीके से सेप देंगे। तो ये देखिए, आप किस तरीके से सेप देते हैं हमें बताइएगा, हम उस तरीके से भी कोशिश करेंगे। तो इस तरीके से हमने बना लिया है। ये देखिए, बहुत ही अच्छा लगता है, देखने में भी बहुत ही अच्छा लगता है ये। तो अगर आपके पास भी दो लोग हैं तो दोनों लोग की हेल्प से अपना बना लीजिए, जल्दी से बन जाएगा। तो हमारी चार लोइयाँ थी तो करीब करीब हमारा सब हो गया है। ये लास्ट लोई फिर से बेल लेते हैं। तो जो किनारे किनारे का कटा हुआ रहता है ना, उसको भी मिला के बेल लेंगे। तो ये देखिए हमारा पूरा बन के तैयार हो गया है। चलिए ये भी हमारा हो गया, इसको भी हम कर लेते हैं उसी तरीके से। आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए। तो ये हमारा चार लोइयों में इतना ढेर सारा बनके तैयार हो गया। तो क्योंकि थोड़ा सा ज़्यादा बनाना रहता है, इसके साथ दाल के साथ ये फरा बनता है ना, तो चावल वल हम लोग नहीं बनाते हैं, बस यही खाते हैं। और बहुत ही टेस्टी, बहुत ही मज़ेदार। कभी दाल चावल खाने का मन ना हो तो ये बनाइए, ये बहुत ही अच्छा बनता है। तो सब हमारा बन गया। इधर दाल भी हमारा बहुत ही अच्छे से गल गया है, लेकिन थोड़ा बहुत रह गया है। तो चलिए इसको मथनी से हल्का सा मथ लेते हैं। तो ये देखिए हमारा एकदम परफेक्ट तैयार हो गया, बहुत ही अच्छे से गल गया। ऐसा नहीं है, इसमें बहुत ही अच्छे से गल जाता है और साथ में बहुत ही हेल्दी है। तो इसमें ज़रूर आप पीतल के बर्तन में कभी-कभी बनाया करिए, कुकर में छोड़ के आजकल तो इसी में सब बनाते हैं, तो हम भी कभी-कभी बनाते हैं। तो इधर हमने छोटू सा कढ़ाई रखा है, इसमें डालेंगे देसी घी और लहसुन, हरी मिर्च, प्याज सब बारीक काट के हमने डाल दिया है, इसको फ्राई कर दिए हैं। और इधर हमारा दाल उबल रहा है, तो अब हम डालेंगे इसमें दाल को, फरा को। तो ये देखिए पूरा इसमें डाल देंगे अच्छे से।
और इसको धीमी आंच करके पका लेंगे। करीब 10 मिनट के लिए धीमी आंच पे पकाना ज़रूरी है, तभी अच्छे से ये पकता है। बिल्कुल कच्चापन नहीं रहता है, बहुत ही अच्छे से बन जाता है। इसमें थोड़ा खटाई के लिए इमली भी डालेंगे। इधर हमारा देखिए चौकन बन, अच्छे से बन गया है और इसमें डालेंगे टमाटर। टमाटर डालने से खूब अच्छे से टेस्ट आ जाता है उसमें और देखने में भी कलर भी बहुत अच्छा होता है। फिर नमक डाल देंगे, इसको खूब अच्छे से तल लेंगे। तो इसी में हमने डाला है गरम मसाला। तो दो चम्मच भर के हमने गरम मसाला डाला है और थोड़ा सा हल्दी हमने डाल दिया है और इसको मिला लेंगे। तो ये देखिए परफेक्ट हमारा तैयार हो गया है और ये एकदम हमारा पक गया है। तो अब डालेंगे इमली का पल्प। हमने भिगो के पहले से रखा था, इसमें डाल दीजिए तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो करीब करीब हमारा दाल का दूल्हा जो है बन गया है। अब इसको डालते हैं, फ्राई करते हैं। अब हम गैस ऑफ कर दे देते हैं और दूसरा छौकन हम फिर से बना लेते हैं। एक कटोरी में हमने लिया है ऑयल और राई, बड़ी वाली राई और करी पत्ता। इससे भी लास्ट में छौंक कर दीजिए ना तो बहुत ही टेस्टी लगता है। ये देखिए हमारा कितना अच्छा लग रहा है ना, देखने में ही बहुत ही अच्छा, खाने का तुरंत मन कर रहा है। बहुत ही टेस्टी तरीके से बना, बनता है दोस्तों। आप भी ज़रूर बना के एंजॉय करिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि मेरी रेसिपी आपको कैसी लगती है। चलिए पीतल के हांडी में बनाए हैं तो पीतल के थाली में सर्व भी करते हैं। तो चलिए मिलजुल के साथ में खाया जाए। अब इसमें सर्व कर लेते हैं। ये देखिए अब डालेंगे इसमें से ऊपर से करी पत्ता और राई का तड़का। ये देखिए कितना मज़ेदार यम्मी फूल के कितना बड़ा बड़ा साइज हो गया है ये। तो ये हमारा दाल का दूल्हा बनके तैयार हुआ। आपको मेरी रेसिपी अच्छी लग रही है तो ज़रूर लाइक करिए और साथ में फ्रेंड के साथ शेयर करिए।